दोस्तों, अक्सर किसान भाई अपनी फसल का अधिक पैदावार लेने के लिए और पानी की बचत करने के लिए ड्रिप और स्प्रिंकल सिंचाई का उपयोग करते हैं, लेकिन इसका सही तरीके से उपयोग कर अधिक उत्पादन कैसे ले सकते हैं, इस बारे में आज हम जानेंगे जैन Irrigation के डॉक्टर मुरलीधर अय्यर साहब से। सर, आप पहले तो अपना परिचय सभी किसान भाइयों को बताइएगा।
आ, किसान भाई, सर्वप्रथम मैं अपना परिचय दे दूं। मेरा नाम मुरलीधर अय्यर है। मैं जैन Irrigation सिस्टम्स लिमिटेड में वरिष्ठ सस्यविद के पद पर पिछले 11 वर्ष से कार्यरत हूं और उसके पहले भी मैं कीटनाशक कंपनियों में, बीज कंपनियों में काम कर सकता हूं। और आज मैं अपने को गौरवान्वित अनुभव करता हूं कि मैं जैन Irrigation जैसी कंपनी में आज कार्यरत हूं और सबकी सेवा में मध्य प्रदेश के हर अंचल में जाता हूं। और मेरा निवास स्थान इंदौर के पास महू है और मैं महू के आसपास इस क्षेत्र में रतलाम, मंदसौर, नीमच और जितने क्षेत्र हैं वहाँ पर करीब करीब सभी फसलों में सब्जियाँ हैं, उद्यानिकी फसलें हैं, परंपरागत फसलें हैं, इनमें काम कर रहा हूँ। और वर्तमान में भी दो महीने पहले मैंने ज़िला राजगढ़, जहाँ पर मोहनपुरा जो कमांड एरिया है, वहाँ पर अपना एक प्रोजेक्ट है और वो प्रोजेक्ट का पूरा जो है वो जैन Irrigation को मिला हुआ है पाइपलाइन का, और वो प्रोजेक्ट करीब 700 करोड़ का जो प्रोजेक्ट है और सौभाग्यवश जैन की बहुत बड़ा सौभाग्य है कि हमें ये प्रोजेक्ट मिला हुआ है।
जी। जी।
उस प्रोजेक्ट के अंतर्गत हम किसान भाइयों के लिए उनकी जो फसल है उस फसल में हम स्प्रिंकलर जो फवारा सिंचाई है और ड्रिप सिंचाई दे करके जब वो पानी अगले साल उनके खेतों तक पहुँचेगा, सब किसान ये अनुभव करेगा कि पानी की बचत कैसी करना है।
जी। जी। जी सर, इसमें फसल का उत्पादन किस तरीके से बढ़ाया जा सकता है इन विधियों का प्रयोग करके?
जी आ, ऐसा है किसान भाई, फसल का उत्पादन बढ़ाने के पहले सबसे पहले हमें हमारी मिट्टी को जानना होगा।
जी।
किसान भाई, जो आपकी मिट्टी है उस मिट्टी में क्या है, जैसे आज हमारे शरीर में अगर कुछ भी हमें विषमानता होती है तो हमें सबसे पहले सारी जांच के लिए जाना पड़ता है, जैसे खून की जांच है और भी जितनी जांच है हमें करानी पड़ती है।
जी।
उसी प्रकार हमारी जो मिट्टी है वो हमारी माँ है। इस मिट्टी की जांच से हमको पता लगता है कि हमारी मिट्टी में नाइट्रोजन कार्बन का अनुपात कितना है और उसमें ज़मीन का पीएच मान कितना है, कि हमारी ज़मीन कितनी क्षारीय है, कितनी अम्लीय है और ज़मीन में किस तरह के जीवाणु हैं और उसके बाद उसमें जो मुख्य पोषक तत्व हैं जैसे नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाश है, कैल्शियम, मैग्नीशियम, सल्फर है, जस्ता, तांबा, लोहा, मैंगनीज है, ये जितने पोषक तत्व हैं ये हमारी ज़मीन में कितनी मात्रा में है, क्या ये पूरी मात्रा में है कि नहीं है, इनकी जांच करने के बाद हम ये पता करते हैं कि हमारी ज़मीन को हमें क्या देना चाहिए।
जी। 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 जी।
हमारी ज़मीन में अगर कार्बन की मात्रा कम है तो हमें पका हुआ गोबर का खाद अधिक से अधिक डालें जिससे हम मिट्टी की संरचना को सुधार सकें। और अगर हमारी जब मिट्टी में अगर नाइट्रोजन कम है, फास्फोरस कम है, तो हम उसे जैविक के रूप में अगर डालते हैं तो उसमें पीएसबी जिसको बोलते हैं फॉस्फेट सॉल्युबलाइजिंग बैक्टीरिया, क्योंकि आने वाले समय में हमें जो है सस्टेनेबल, जिसको हम बोलते हैं कि समन्वित फसल प्रबंधन करना है, जिसके अंतर्गत हमें 70% कार्बनिक और 30% रासायनिक का समावेश करना होगा।
जी।
और इसी विश्लेषण से हम सबसे पहले हम मिट्टी की जांच कराएं। मिट्टी की जांच करने के बजाय हमें ये ज्ञात करना है कि मेरी मिट्टी में कौन सी फसल हो सकती है, कौन सी फसलों में भी तीन तरह की फसलें हैं, परंपरागत फसलें, सब्जियां और उद्यानिकी फसलों में एक तो सब्जियां आ गई, दूसरा हमारी जो फल बाग है। तो इनके लिए हमें सबसे पहले ये करना होगा कि हमें जैसे कोई भी हमें लगाना है, जैसे आपका ये क्षेत्र है नीमच है, मंदसौर है, यहाँ प्याज और लहसुन की सबसे ज़्यादा खेती होती, तो हमें देखना है कि कौन सी प्रजाति हमें उपयोग करना है।
जी। जी। जी।
उसके बाद में हमारे लगाने का तरीका कैसा होना चाहिए। आज का जो लगाने का तरीका है वो पहले हम लोग सरी से लगाते थे, आजकल हम उसको ऊंची उठी हुई क्यारी पद्धति से लगाते हैं। अगर हम ऊंची उठी हुई क्यारी पद्धति से कोई भी फसल लगाएंगे, चाहे वो सब्जियां हो, चाहे हमारी उद्यानिकी फसलें हो या हमारी आलू हो या कोई भी फसल हो, ऊंची उठी हुई पाल पद्धति से हमको फसल लगानी है, जिससे हम जिस सिंचाई का उपयोग करेंगे वो सिंचाई का सही सदुपयोग उस पौधे को हो पाएगा, कीट व्याधि कम होगी, खरपतवार कम उगेगी।
जी।
जैसे कि ड्रिप या टपक सिंचाई या फव्वारा सिंचाई है, इनसे अगर हम खेती करते हैं, ड्रिप सिंचाई तो किसान भाई आप सभी अवगत हैं कि ये ऐसी सिंचाई जो कम दबाव में लंबे समय तक पौधों की जड़ों में धीरे धीरे पहुंचाई जाती है।
जी।
और दूसरी सिंचाई है फव्वारा सिंचाई, जो कि पहले बड़ा फव्वारा होता था जिससे फूलों पर नुकसान था। जैन Irrigation ने नानदान जैन इजराइल के, लेकिन कंपनी का वहीं पर एक कंपनी नान और दान, और जैन Irrigation ने अपना खुद का कार्यालय वहाँ पर है, अनुसंधान कार्य होता है। उससे हम लोगों जो Mini sprinkler, जिसको हम बोलते हैं मिनी माइक्रो स्प्रिंकलर, जिस फव्वारे को लगाने से पानी जो है वो पत्तियों से जड़ों तक जाता है, जिसमें किसी प्रकार की अगर फफूंद बीमारी भी हो, किसी प्रकार का कीट हो, और पानी धीरे धीरे जो है एक सूक्ष्म बूंद बनकर पौधों की पत्तियों से पहुंचाया जाता है।
जी।
और ड्रिप सिंचाई में जो पानी है वह पौधों की जड़ों में पहुंचाया जाता है। और किसान भाई, ड्रिप सिंचाई कौन सी लगाना, अंदर वाली ड्रिप लगाना है, बाहर वाली लगाना है, इसकी जानकारी हमको होनी चाहिए। और इससे पानी कितना देना है, कितना पानी पौधे को देना है, कितना पानी उड़ के जा रहा है, कितने कितनी फसल ज़मीन में बढ़ रही है और वो कितने बाई कितने की दूरी पर लगा रहे हैं, कौन सी अवस्था में फसल है, ये देख करके प्रारंभिक अवस्था में कि स्थापना में है कि गांठ अवस्था में, परिपक्व अवस्था में, ये देख करके हमें उसे ड्रिप सिंचाई के द्वारा पानी देना है। नमी ज्ञात करना है। पानी देने के बाद हम खेत में जाएं किसान भाई और मिट्टी का गोला बनाएं, उसे ऊपर से फेंकें। अगर गोला बिखर गया तो समझिए पानी हम बराबर दे रहे हैं, अगर गोला वैसे ही रह गया तो पानी ज़्यादा है, गोला नहीं बन रहा तो हमको पानी देना पड़ेगा।
नहीं।
और बात यह है कि पानी देने के साथ साथ हम पोषण भी हम ड्रिप सिंचाई द्वारा जल विलय खाद दे सकते हैं, जिसे हम फर्टिगेशन बोलते हैं, जिसमें खाद की लागत भी कम आती है और संबंधित पोषण प्रबंधन भी पानी की प्रबंधन के साथ होता रहता है। ये काम करना है। दूसरा, समन्वित कीट एवं व्याधि प्रबंधन। देखिए किसान भाई, हमको जैविक और रासायनिक का समावेश करना है। जैविक में हम नीम तेल का उपयोग करें, उसके बाद आसपास हम फेरोमोन ट्रैप लगाएं, जिसमें क्या होता है मादा की खुशबू होती है, नर उड़ के आएगा गिर जाएगा।
जी।
हम नहीं हो तो हम एक तसला लें, उसमें घासलेट ले लें, उस पर लाइट लगा दें और उससे भी हम जो है अब हाँ लाइट ट्रैप का उपयोग कर इस
जी। और लाइट ट्रिप का उपयोग कर सकते हैं। इसके बारे में वीडियो देखने के लिए ऊपर आई बटन पर आप क्लिक कर सकते हैं। इसके बारे में पूरी ही जानकारी मैंने दे रखी है।
जी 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 बहुत अच्छी बात है।
जी सर।
और इसके अलावा जो है हम रासायनिक दवा का भी उपयोग करें तो भी बड़ा संतुलित रूप से करें और उसके बाद हम जैविक खाद का ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग करें।
जी।
और ज़मीन में जो सूखने की बीमारी आती है उसके लिए ट्राइकोडर्मा है, सूडोमोनास है और रासचूसक कीटों के लिए रासायनिक के अलावा जो जैविक दवाई जैसे बेवियारा बेसियाना, वर्टिसिलियम, इनका भी हम उपयोग कर सकते हैं।
जी।
सघन पद्धति से उद्यानिकी फसल किसान लगाए। अगर उसकी लाल मुरुम मिट्टी है तो वो अपने जैसे अनार है, अपना ये एप्पल बेर है, उसके बाद सीताफल है, सुरजना है, इस तरह की जो फसलें हैं, इस तरह के जो उद्यानिकी फसलें हैं वो किसान लगाना शुरू करें।
जी।
और हमारी जैन Irrigation ने अभी मौसम्बी लाई है, जिसको अपन Jain one, Jain two, Jain three, Jain four के नाम से है।
जी।
ये जो मौसम्बी है इसको ऊपरी आवरण काफ़ी पतला होता है, जूस खट्टा मीठा होता है।
अच्छा। जी जी।
कसम किसान मौसम्बी पे भी आए, अगर उनकी ज़मीन हल्की भूमि है, ज़्यादा गहरी नहीं है, थोड़ी काली भी है, तो मौसम्बी लगाए। उससे क्या होता है कि जो मौसम्बी पाँच पाँच छः छः साल में आती है, हमारी मौसम्बी तीन या सात साल में आ जाती है। तो किसान नींबू वर्गीय पौधों पे जाए, जैसे मौसम्बी है, नींबू है, संतरा है, इस तरह की फसलों पे आए।
जी।
तो उद्यानिकी फसलें लगाना किसान के लिए एक तरह का बुढ़ापे का पेंशन है।
जी। सर, आप हमारे किसान भाइयों को ये भी बताइए कि जो ड्रिप है और या स्प्रिंकल है, इससे पानी की तो बचत होती ही है, लेकिन किसान भाई इन पद्धतियों का उपयोग कर कितना प्रतिशत उत्पादन अपना बढ़ा सकता है?
जी बहुत अच्छा सवाल है किसान भाई। अगर आप हमारी ड्रिप पद्धति लगाते हैं, फवारा पद्धति लगाते हैं, तो ड्रिप पद्धति से पहले तो कार्य क्षमता में पंचानवे प्रतिशत तक की वृद्धि होती है और फवारा सिंचाई से पचहत्तर से अस्सी प्रतिशत तक की वृद्धि होती है।
जी।
अगर ड्रिप सिंचाई लगाता है तो उत्पादन में कम से कम दुगुने से तिगुना उत्पादन बढ़ता है और गुणवत्तापूर्ण उत्पादन बढ़ता है। और उत्पादन के साथ साथ उसका जो पोषण है, खाद की बचत है, वो भी होती है, लेबर की बचत होती है, समय की बचत होती है।
जी। जी।
तो कम से कम तीन गुना उत्पादन उसका ड्रिप सिंचाई लगाने से होगा, लेकिन ड्रिप सिंचाई लगा के नहीं होगा किसान भाई, साथ साथ आपको दूसरी जो तकनीक है लगाने का तरीका है, पानी कितना देना है, जो मैंने आपको भी बताया, वो तरीके भी अपनाना होंगे।
जी।
अगर आपकी मिट्टी गहरी काली है, मध्यम काली मिट्टी है और आपने उसमें फसलें लगाई है, जैसे आपने आलू लगाया है, लहसुन लगाया है, प्याज लगाया है, तो ड्रिप से पानी नमी देख करके, अगर काली मिट्टी है तो पानी वो देर तक सोख के रखती है, उसमें थोड़ा मतलब ज़्यादा बड़ा पानी में समय लगता है, तो एक दिन या दो दिन छोड़ के उसको पानी देना चाहिए।
जी। जी। जी।
अगर हल्की भूमि है तो उसमें उसको पानी रोज़ चलाना है, अगर रेतीली भूमि है तो उसके पानी दोनों समय देना है।
जी।
तो नमी देख के देना। अभी मैंने बताया नमी कैसे ज्ञात करना, एक तो वैज्ञानिक तरीके से नमी ज्ञात करने का तरीका टेंशियोमीटर है।
जी।
अगर वो अपने तरीके से करता है तो मैंने आपको बताया पानी देने के छः घंटे के बाद मिट्टी भुरभुरी हो जाती है, उसके बाद वो मिट्टी का गोला बनाए, उसको ऊपर से पटक दे। अगर गोला बिखर गया तो समझिए पानी उससे बराबर दे रहा है, अगर गोला नहीं बना है तो उसे पानी तुरंत देना है।
बराबर दे रहा है। साथ ही सर, यदि कोई किसान भाई आपसे संपर्क करना चाहते हैं तो आपके जो नंबर है वो भी आप बता दीजिएगा।
आ, आ, ये बहुत आपका बड़प्पन है। और अगर कोई कृषक बंधु मेरा नंबर लेना चाहते हैं तो मेरा नाम है मुरलीधर अय्यर और मेरा नंबर है चौरानवे जीरो अड़सठ जीरो अट्ठाईस छब्बीस, ये मेरा B S N L number है। अगर मेरा व्यक्तिगत नंबर जो है वो नाइन थ्री नाइन नाइन सिक्स और सेवन सेवन फाइव थ्री सिक्स, ये मेरा नंबर है। किसी भी तरह की कोई भी समस्या हो किसान मुझसे पूछ सकता है। सुबह लगाए, सुबह सुबह लगाएंगे तो काफ़ी अच्छा होगा। और आपको बता दूं किसान भाई, 24 घंटे में से मेरा जो 17 से 18 घंटे वो किसानों के बीच बीतता है। और बहुत बहुत धन्यवाद किसान भाई, और मैं कामना करता हूं ईश्वर की आप हमेशा सुख खुश रहें, मस्त रहें और अपने काम को सुचारू रूप से करते रहें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
सर का बहुत बहुत धन्यवाद। सर ने हमें बताया कि किस तरीके से आप ड्रिप और स्प्रिंकल जैसी आधुनिक सिंचाई पद्धति को अपनाकर अपने जो पौधा है, जो फसल है, उसका अच्छा विकास कर सकते हैं, अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आज की ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। और दोस्तों अगर जानकारी पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अन्य किसान भाइयों तक शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि खेती बाड़ी और किसानों से जुड़ी तमाम जानकारियाँ आपको मिलती रहे। जल्द मुलाकात करेंगे एक नई जानकारी के साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए जय भारत, जय किसान।